मादमिक शिक्षा मंदल की दसवी और बारवी की परिक्षा दो अप्रेल तक चलेंगी इनकी कौपी अजाश्रे का काम बुध्वार से मालव कन्या स्कूल में शिरूखा इसे रेकर स्कूल में धारा 144 लागू कर सुरक्षा कड़ी कर दी गई मुल्यांगण के लिए 1000 शिक्षकों का रजिस्ट्रेशन हो जुका है विश्यानुसार शिक्षकों से काम लिया जाएगा मालव कन्या स्कूल में सुबह से गार्ट तैनात किया गया है वहीं स्कूल भवन से 100 मीटर के दायरे बाद एक रसी बांधी गई ताकि वाहनों की पार्किंग इसके बाहर ही हो सके किसी भी अनाधी कृत व्यक्ति को बगेर अनुमतीव परिचे पत्र दिखाए स्कूल में जाने नहीं दिया जाएगा वहीं शिक्षकों के लिए एसमा बुध्वार से लागो किया गया इसके ताहट जिस शिक्षक की ड्यूटी कौपी जाशने में लगाई जाएगी उससे आना ही होगा काम से मना करने पर उसके खलाफ कारवाई की जाएगी मालव कन्या संकूल प्राचार रजनी जादौन ने बताया बोर्ड परिक्षाओं की कौपी जाशने का काम दो हिस्सों में शुरू किया गया प्रथम चरण में धाई लाख से अधिक कौपी जाशने के लिए मुल्यांकन केंडर पहुजी है साथ ही शिक्षकों को आदेश दिये जाएंगे कि वे नियमों का पूरी तरह पालनकरे और जिनकी ड्यूटी कौपी जाशने में लगाई गई है वे समय पर उपस्तित होए अनिधा उनके खलाफ कारवाई की जाएगी जिला कारले के अनुसार हमारे एक हजार शिक्षकों का रेजिस्ट्रेशन हुआ है और अभी हमारे पास जैसे ही शिक्षक आते जा रहे हैं तो रोज शाम को पस्तितियों की दर्ज होगी और पता चल पाएगा लेकिन एक पूरी कौपियां जो आती है चार-साड़े चार लाग के करीब कौपियां आती है हमारे जशने के लिए और इसमें छे से लेके 700 टीचर की हमें आवशक्ता होती है और प्रिक पॉइंट पे हमें 600-700 टीचर आते हैं सुरक्षा की जशने से हमारे पूरे साल भर एक चार का गार्ड लगा होता है गार्ड अभी बहार बैठे हुए हैं और सो मीटर की दूरी पे हमने एक रसी बदबाद लिए जिस दिन पेपर होगा उस दिन मुल्यांकन का काम दोपर साड़े बारह बजे से एक बजे तक शुरू होगा जिस दिन पेपर नहीं होगा उस दिन जाचने का काम सुबह साड़े दस बजे से शुरू होगा जो शाम छह से साथ बजे तक चलेगा